हाई गाईज वेलकम तो लेंच और आज मैं डिसकस करूंगा आपके साथ 30,000 कोट का जो की रिजल्ट डिकलेर हो गया है आज मैं आपको सारी कटफ के बारे में उसका अनलेजिस करके बता हुआ कि किस कैटेगरी कितनी कटफ गई और मेकसिम मार्क्स किस कैटेगरी कितने गई ह और इस रिजल्ट के लिए मेरे को बच्चों ने बोला कि इस पर वीडियो बनाए और आज मैं आपके सामने प्रेजन कर रहूं वीडियो चले डिसकस करते हैं Cut-Off की बात की जाए तो देखिये छेनल काटेगरी Cut-Off तो 14.5 मीनिमम मांक्स है जो कि टाइपिंग के लिए बुलाए गए जो कि टाइपिंग का तेस्ट होगा आपका 8 April का टाइम बहुत कम है जिनका एक्जाम क्वालिफाई हो गया है क्योंकि टाइपिंग के लिए सिर्फ 10-15 दिन आपको जल्दी से जल्दी अच्छे प्रेक्टिस करनी है क्योंकि मैं पहले ही बता चुगा था कि आप लोग टाइपिंग की प्रेक्टिस करें जनर्री काइपिंग की economies की बात कि जाए तो जन्होंने सब ज्यादा marks लिए वह वहाई वन 18.5-infam sorryless box अब इसी की बात की जाए मिनम माक्स है 95.5 जिनको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा और बुलाया गया है ST के टेकर की बात की जा तो minimum marks है 100.75 जिनको बुलाया गया है टाइपिंग के लिए ST की बात की जा तो minimum 90 marks हम discuss करें थे कि क्योंकि उन्होंने लिख रखा था कि जिनके marks 90 होगे उनको बुलाएंगे जिनके 100 होगे उनको बुलाएंगे इन्होंने थोड़ा सा qualify उनको मेरे तरफ से बहुत-बहुत congratulations, आपको अब थोड़ा सा confidently typing करके आनी है, आपको मेहनत करनी है, continuously practice करनी है, अगर आप practice नहीं करेंगे, जिनकी practice की speed, अब घर पर वो practice करते time, अगर 40 प्लस आ रहे ही, 50 के round आ रहे है, तब वो जाकर वहाँ पर 40 कर पाएंगे, क्योंकि typing द तो guys, यह थी cut off की list, और अगर आपको यह वीडियो चलेगी तो please subscribe करें मेरे चैनल को, learn shore को, share करें link को, आगे मैं इसके लिए और वीडियो